हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो बच्चों, आज हम करेंगे क्लास सेवन्थ की हिंदी का पाठ, कार्निवल का चक्कर। कार्निवल क्या होता है? मेला। ठीक है, ये इंग्लिश का वर्ड है कार्निवल, जिसका अर्थ है हिंदी और पंजाबी में मेला। सबसे पहले हम इस पाठ का सार करेंगे, उसके बाद प्रश्न उत्तर और इस पाठ का अभ्यास। पाठ का सार है, कार्निवल का चक्कर लेखक का बढ़ती हुई महंगाई पर एक व्यंग्यात्मक लेख है। लेखक नाश्ता करने के बाद अखबार पढ़ने बैठा ही था कि उसकी पत्नी ने उसे छुआ तो वह चौंक गया। पत्नी ने उसे बच्चों सहित कार्निवल घूमने के लिए कहा। कार्निवल मीन्स मेला घूमने के लिए कहा। वह मान गया, परंतु सोचने लगा कि आज के ज़माने में दाल रोटी चलाना मुश्किल हो रहा है और उसने कार्निवल घूमने के लिए हाँ कर दी है। उसे वेतन मिले, वेतन होती है तनख्वाह, सैलरी, ठीक है। उसे वेतन मिले अभी दो चार दिन ही हुए थे, इसीलिए जेब गरम थी। जेब गरम मीन्स कि जेब नोटों से भरी हुई थी तथा दूध, धोबी, चौकीदार आदि का भुगतान अभी किया नहीं था। मत, मतलब कि मीन्स की जो पॉकेट में तो पैसे थे, क्यों पैसे थे? क्योंकि उसने जो महीने के जो होता है ना खर्च, जैसे दूध वाले को पैसे देने हैं, धोबी वाले को देने हैं, चौकीदार को देने हैं, क्योंकि वो नहीं दिए थे। कार्निवल चलने के लिए लेखक ने स्कूटर को हिलाकर देखा तो उसमें पेट्रोल था। चुन्नू मुन्नू स्कूटर साफ करने के लिए कपड़ा ले आए। किक मारने पर भी स्कूटर नहीं चला। जब बच्चों ने उसे धक्का लगाया तो वह चल पड़ा। बच्चों और पत्नी को स्कूटर पर बैठाकर लेखक बजरंगी बजरंगबली का नाम लेकर कार्निवल की ओर पवन वेग से स्कूटर को उड़ाता हुआ चल पड़ा। पवन पवन वेग मीन्स हवा से, जैसे हवा चलती है ना वैसे ही। वहाँ स्कूटर स्टैंड वाले को दस रुपये और कार्निवल में प्रवेश के लिए प्रति व्यक्ति बीस रुपये की दर से सौ रुपये देने पड़े। ठीक है, मीन्स की जो वो मेला था तो उसके अंदर अगर आपने घुसना है, मेला देखने जाना है तो उसके भी चार्जेस थे। पर व्यक्ति कितने थे? बीस रुपये। नेक्स्ट है, कार्निवल में प्रवेश करते ही उनके बच्चों ने बर्गर, गोलगप्पे तथा पत्नी ने गोलगप्पे खाने के लिए कहा तो लेखक को हाँ करनी पड़ी, परंतु पाँच रुपए की एक सुनकर गोलगप्पे का जल लेखक की श्वास नली में अटक गया। श्वास नली मीन्स जो सांस की नली होती है जिस नली से हम सांस लेते हैं उसको कहते हैं श्वास नली। क्यों अटक गया? क्योंकि जैसे ही लेखक ने गोलगप्पों का रेट पूछा तो उसको पता चला कि पाँच रुपए की एक है। तो ये सुनकर जो उसका गोलगप्पों वाला जो पानी था ना कांजी का, वो उसके गले में अटक गया और गोलगप्पे वाले को पचहत्तर रुपये की बजाय पचास रुपये देकर आगे बढ़ गए। आगे चलकर बच्चे झूले पर सवारी करने के लिए कहने लगे तो पाँच के चार सौ रुपये सुनकर लेखक दम से नीचे गिर गए। तो लोगों ने दौरा पड़ने, मिर्गी आने, हृदयघात की बात कही। हृदयघात मीन्स हार्ट अटैक। तो लेखक ने कांपते हाथों से अपने परिवार की ओर संकेत किया। संकेत होता है इशारा करना। लोग उन्हें उठाकर वहां पटक कर चले गए। पत्नी ने पूछा कि क्या हुआ, तो उन्होंने भीड़ के दम घुटने की बात कहकर खुले में चलने के लिए कहा। बेटी ने सचिन वाला कोल्ड ड्रिंक पीने की जिद की तो उसे डांट दिया और घर जाकर नींबू पानी पीने के लिए कहा। पतली पत्नी ने टिक्की खाने के लिए कहा तो पांच प्लेट पांच प्लेट टिक्कियाँ खाई और इनका भुगतान दो सौ पचास रुपये करते हुए घबरा गए। मुन्नी कुछ कहने लगा मुन्नू कुछ कहने लगा तो उसे घर चलकर बादाम नींबू का शीतल पेय पीने के लिए कहा। शीतल पेय मीन्स शीतल जल, जो पीने वाली चीज़ें आती हैं ना सारी, वो जो भी पीने वाली जो कैटेगरी आती हैं उसको पेय बोलते हैं, ठीक है। सोचने लगे नींबू दो सौ रुपये किलो, बादाम पाँच सौ रुपये किलो, बच्चों से वायदा बेकार ही किया। तो ये था हमारा सार। इस इस सार में मीन्स के इस पार्ट में जो लेखक है उसने जैसे जैसे मीन्स की महंगाई बढ़ रही है ना, उसके ऊपर ये लेख लिखा है और ये व्यंग्यात्मक लेख है कि जो एक नॉर्मल इंसान है वो अपने घर का दाल खर्चा चलाएगा या फिर अपने बच्चों के शौक पूरे करेगा, क्योंकि उसकी सैलरी उतनी है नहीं जितने खर्चे हैं, ठीक है। अब करेंगे हम शब्दार्थ। सबसे पहला है कार्निवल, जिसका अर्थ मैंने बताया है मेला। नेक्स्ट आएगा नवरत्न, ठीक है। नवरत्न मीन्स नौ रत्नों से बनी वस्तु, जो कोई भी वस्तु नौ रत्नों से बनी हो, जैसे रिंग हो सकती है, कोई इयर रिंग्स हो सकती है जैसे हम कानों में डालते हैं ना, वो जो नौ रत्नों से बनी हो। नेक्स्ट है स्पर्श। स्पर्श होता है छूना, ठीक है, टच करना जिसको बोलते हैं। नवग्रह जी आपको पता है, जो हमारे नौ ग्रह हैं ना उनको ही नवग्रह बोलते हैं। वो नौ ग्रह कौन कौन से हैं? सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, शुक्र, बृहस्पति, शनि, राहु, केतु, ठीक है। नेक्स्ट है तोड़। तोड़ होता है बचाव। नेक्स्ट आएगा पगार। पगार का अर्थ है वेतन। नेक्स्ट आएगा तरकारी। तरकारी होता है सब्जी। नेक्स्ट पुनर्जीवित मीन्स दोबारा जीवित करना। नेक्स्ट आएगा मरुस्थल मतलब मरुस्थल का जहाज किसको कहते हैं? ऊँट को। नेक्स्ट आएगा शुल्क। शुल्क होता है फीस। नेक्स्ट ड्राइव। ड्राइव होता है गोता लगाना, जैसे जो नहरों में, नदियों में जो मीन्स की जो डीप होती है ना, जैसे समुंदर होते हैं उनमें जो गोता लगाते हैं ना, उनको बोलते हैं ड्राइव। सैंपल, सैंपल होता है नमूना। क्रैश, क्रैश होता है दुर्घटनाग्रस्त। नेक्स्ट आएगा पेय मीन्स पीने का पदार्थ। नेक्स्ट आ जाएगा विस्फारित। विस्फारित का अर्थ है अच्छी तरह से खोला हुआ। हूटर, हूटर होता है चेतावनी सूचक या फिर ध्वनि यंत्र। कैमल राइडिंग मीन्स ऊँट की सवारी। कैमल इंग्लिश में ऊँट को कहते हैं। कैमल राइडिंग मीन्स ऊँट की सवारी। उधेड़बुन मीन्स सोच विचार, जो हमारे मन में उधेड़बुन चलती है ना, सोच विचार चलती है, उसको कहा गया है। नेक्स्ट है लिंग बदलो। पहला आएगा लाला, इसका क्या आएगा? ललाइन। दूसरा आएगा बाबू, इसका आएगा बबुआइन। नेक्स्ट नाई, नाइन। पंडित, पंडिताइन। चौधरी, चौधरानी। गुरु, गुरुआइन। माली, मालिन। धोबी, धोबिन। सुनार, सुनारिन। ग्वाला, ग्वालिन। नौकर, नौकरानी। ठीक है, नेक्स्ट आएगा अब इन शब्दों के विपरीत अर्थ वाले शब्द लिखो जो उल्टे अर्थ हैं। जैसे विदेशी का आ जाएगा देशी, देसी। विद्वान मीन्स विद्वान का आएगा मूर्ख। नेक्स्ट है महंगा, इसका आपको पता ही है सस्ता। प्रवेश, एंट्री को जिसको जब हम एंट्री करते हैं उसको बोलते हैं प्रवेश, तो इसका आएगा निकास मीन्स एग्जिट। नई, तो इसका ऑपोजिट क्या आएगा? पुरानी। नेक्स्ट है इन शब्दों के शुद्ध रूप लिखें। जैसे स्कूटर लिखा हुआ है ना, हमने इसको शुद्ध करके लिखना है, तो मैं बोल देती हूँ, आप इनको एक बार देख लेना। जैसे स्कूटर, पेट्रोल, कार्निवल, विस्फारित, यूनिवर्सिटी, कंपकंपी, टिक्कियाँ और बुद्धि। ये जो गलत स्पेलिंग लिखे हैं उनको आपने सही करके लिखना है। अब नेक्स्ट आएगा पर्यायवाची शब्द। सबसे पहला है पगार। पगार किसे कहते हैं? वेतन को, तनख्वाह को। ठीक है, जो हमें सैलरी मिलती है ना वो होती है पगार, मीन्स वेतन और तनख्वाह। आसमान मीन्स गगन, आकाश और नभ। नेक्स्ट है आग। आग होता है पावक, अनल, बहन। ठीक है, नेक्स्ट है पवन। पवन होती है हवा, वायु, समीर। ठीक है, पवन का क्या है? हवा, वायु और समीर। नेक्स्ट है घोड़ा। घोड़ा किसे कहते हैं? अश्व को, तुरंग और हे।
अब नेक्स्ट है निम्नलिखित मुहावरे लोकोक्तियों के अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग करें। सबसे पहले आता है उकता जाना मतलब तंग होना। उकता जाना मतलब तंग होना। इसका क्या बनेगा? मंजीत की फालतू बातें सुन सुनकर सिमरन उकता गई। नेक्स्ट आएगा हाथ पसारना मीन्स मांगना। कौशल्या के पास इतना कुछ है फिर भी बाई के आगे हमेशा हाथ पसारती रहती है। हाथ पसारना मीन्स मांगना। नेक्स्ट है अकल घास चरने जाना। ये तो हम बोलते हैं जब किसी से कोई गलती हो जाती है तो हम मोस्टली कह देते हैं क्या तुम्हारी अकल घास चरने गई थी, ऐसे बोलते हैं ना। तो इसका क्या है? समझ नहीं आना। इसका बनेगा हरदीप को चाहे कितना समझा लो वह नहीं समझेगा क्योंकि उसकी अकल तो घास चरने गई है। नेक्स्ट आएगा टेढ़ी खीर होना मीन्स बहुत कठिन होना। इसका बनेगा एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ना कोई बच्चों का खेल नहीं, टेढ़ी खीर है। नेक्स्ट है कान पर जू ना रेंगना। ये भी आपकी मम्मी कभी ना कभी तो बोलती होगी जब आप कहना नहीं मानते होंगे, है ना, कि इसके तो कान पे जू ही नहीं रेंगती। नहीं, पंजाबी में ऐसे बोलते होंगे एदे कन्ना ते, ते जू ही नहीं रेंगदी, है ना। तो इसका अर्थ आता है कोई असर ना होना। इसका वाक्य बनेगा रीमा को कितना भी डांट लो उसके तो कान पर जूं भी नहीं रेंगती। नेक्स्ट है आंखें तरेरना मतलब क्रोध से देखना। कक्षा में शोर सुनकर जैसे ही अध्यापक ने आंखें तरेरी कि कक्षा में सन्नाटा छा गया। नेक्स्ट आएगा दुम दबाकर भागना मीन्स चुपचाप चले जाना। इसका बनेगा मुख्य अध्यापक को आते देखकर राम और श्याम आपस में लड़ना छोड़ दुम दबाकर भाग गए। दुम दबाकर भागना मीन्स चुपचाप चले जाना। नेक्स्ट है हवा से बातें कर, बातें करना मीन्स तेज भागना। जैसे हम घोड़े के लिए बोल देते हैं कि घोड़े की जो स्पीड होती है ना वो बहुत तेज होती है, कि ये तो हवा से बातें करता है, है ना, मीन्स कि तेज भागना। इसका बनेगा राणा प्रताप का घोड़ा चेतक संकेत मिलते ही हवा से बातें करने लगता है। नेक्स्ट है चेहरे पर चमक आना मीन्स प्रसन्न होना। अपने नाम की लॉटरी निकलने का समाचार सुनते ही सुरेंद्र के चेहरे पर चमक आ गई। चेहरे पर चमक आना मीन्स प्रसन्न हो जाना या प्रसन्न होना। अब नेक्स्ट आएगा प्रश्नों के उत्तर। सबसे पहले प्रश्न है लेखक बच्चों को कहाँ घुमाने ले गए? तो इसका उत्तर है लेखक बच्चों को कार्निवल घुमाने ले गए। नेक्स्ट आएगा लेखक ने अपने आप को अमीर क्यों समझा? तो क्यों समझा था? क्योंकि उसी दिन उस अभी उसको मीन्स की दो चार दिन ही हुए उसकी तनख्वाह आई हुई है ना, कि उसकी पॉकेट में पैसे थे इसीलिए, है ना। चलो देखते हैं। लेखक ने अपने आप को अमीर इसलिए समझा क्योंकि उसे वेतन मिले दो चार दिन हुए थे।
और दूध, धोबी, चौकीदार आदि का भुगतान अभी नहीं किया था। भुगतान मीन्स कि जो उनको पैसे देने थे वो नहीं दिए थे। कार्निवल घूमना टेढ़ी खीर क्यों है? तो इसका उत्तर आएगा, कार्निवल घूमना टेढ़ी खीर है। इस टेढ़ी खीर इसलिए था क्योंकि वहाँ बहुत रुपए खर्च हो जाते हैं तथा वह महंगा स्थान होता है। और वैसे भी साथ में बच्चों को लेके जाओ तो बच्चों का तो यही रहता है, कभी ये झूला लेना है, कभी वो, कभी ये खाना है, कभी वो खाना है, तो फिर ये महंगा हो ही जाता है, है ना। आप भी ऐसे करते होंगे जब किसी मेले में जाते हो तो। नेक्स्ट आएगा, बच्चों ने अपने पिता के आगे क्या क्या फरमाइशें रखी? तो उसका उत्तर लिखेंगे, बच्चों ने पिता को बर्गर, गोलगप्पे खिलाने, कोल्ड ड्रिंक पिलाने, टिक्की खिलाने और झूला झुलवाने के लिए कहा। नेक्स्ट है, गोलगप्पे खाते हुए लेखक का श्वास क्या सुनकर अटक गया? श्वास मीन्स सांस। गोलगप्पे खाते हुए लेखक का श्वास ये सुनकर अटक गया कि एक गोलगप्पे का मूल्य पाँच रुपये है। ठीक है, एक गोलगप्पे का मूल्य कितना था? पाँच रुपये। नेक्स्ट है, टिक्की खाते हुए लेखक को कहाँ की याद आ गई? तो इसका उत्तर है, टिक्की खाते हुए लेखक को नई नई शादी पर कचौड़ी मल की खाई टिक्कियाँ याद आ गई। किसकी टिक्कियाँ खाई थी? कचौड़ी मल की। ठीक है, कचौड़ी मल किसी का नाम होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, इन प्रश्नों के उत्तर चार पांच वाक्यों में लिखे। सबसे पहला है, झूले वाली घटना को अपने शब्दों में लिखे। इसका उत्तर है, बच्चों ने झूला झूलने के लिए कहा तो लेखक तुरंत झूले वाले के पास रोब से पांच टिकट देने के लिए कहा। जब झूले वाले ने पांच टिकट के चार सौ रुपये मांगे तो वह नीचे गिर गया। उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी और सिर चक्कर खाने लगा। आसपास के लोगों ने कहा दौरा पड़ गया, कोई बोला मिर्गी है, किसी ने कहा कि हृदयघात लगता है। इस पर लेखक ने उन्हें कांपते हाथों से अपने परिवार की ओर संकेत किया। नेक्स्ट आएगा, इस पाठ में लेखक ने महंगाई पर व्यंग के बाण छोड़े हैं, कोई एक उदाहरण लिखो। उत्तर आएगा इसका, लेखक बच्चों को घुमाने कार्निवल ले गया था पर वहाँ कोल्ड ड्रिंक आदि नहीं पिलवा सका क्योंकि वहाँ वे सब बहुत महंगे थे। वह बच्चों को बहाने के लिए बहलाने के लिए कह देता कि घर चलकर तुम्हें बादाम नींबू का शीतल जल पिलाएंगे, परंतु मन ही मन सोचता है कि नींबू नींबू दो सौ रुपये किलो और बादाम पाँच सौ रुपये किलो है। इस प्रकार लेखक ने महंगाई पर व्यंग किया है। ठीक है, व्यंग का मतलब मीन्स कि किसी को जैसे हम बोल देते हैं ना टाउंट, वैसा ही। ठीक है, नेक्स्ट आया, प्रश्न, क्या आप कहीं घूमने गए हैं? यदि हाँ तो अपने शब्दों में लिखें कि वहाँ आपने क्या क्या देखा, क्या खाया, क्या आनंद लिया। आप इसको खुद भी लिख सकते हो, लेकिन अगर आपने ये लिखना है तो देख लो। मैं अपने माता पिता के साथ जलंधर में लगी भारत दर्शन प्रदर्शनी देखने गई थी। प्रदर्शनी होती है एग्जीबिशन। एग्जीबिशन में क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट जो स्टेट्स के लोग हैं, राज्य के लोग हैं, वो अपने स्टेट की जो भी उनकी विशेषता होती है ना, वो वहाँ पर वो प्रोडक्ट वगैरह लेकर आते हैं, ठीक है। तो उसको मीन्स कि दूसरे जड़े जो लोग होते हैं उनको दिखाते हैं, उसको बोलता है प्रदर्शनी मीन्स एग्जीबिशन। हमारे साथ हमारा छोटा भाई हरप्रीत भी था। वहाँ हमने भारत के विभिन्न प्रदेशों की सांस्कृतिक झलक देखी, जिसमें कहीं गुजरात दर्शन, कहीं उत्तराखंड, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु आदि के दर्शनीय स्थलों का विवरण था, तो कहीं पृथ्वी के स्वर्ग कश्मीर का नज़ारा था। इसमें मुझे विभिन्न प्रांतों के सामाजिक तथा संस्कृत जीवन का पता चला। वह इन प्रदेशों के फूड स्टॉल भी थे। वहाँ से हमने गुजराती ढोकला तथा तमिलनाडु का डोसा खाया। बंगाल के रसगुल्ले ने तो हमारा मन मोह लिया, ठीक है। अगर आपने इसको अपने मीन्स कि अपना कोई एक्सपीरियंस लिखना है तो आप वो भी लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपने यही लिखना है, ठीक है। तो बच्चों, आपको कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें।